हेलो दोस्तों, तो चलिए हम लोग बात कर रहे हैं न्यू डेवलपमेंट बैंक, जिसे पहले हम लोग ब्रिक्स बैंक के नाम से जानते थे। पता है आपको, ब्रिक्स समूह के देशों द्वारा स्थापित किया गया था और ये अब जो न्यू डेवलपमेंट बैंक है ये इसका नया नाम है। इसकी स्थापना 2014 में ब्रिक्स सम्मेलन में 100 अरब डॉलर की शुरुआती अधिकृत पूंजी के साथ किया गया था। माना जा रहा है कि इस Bank और फंड को पश्चिमी देशों के वर्चस्व वाले विश्व Bank और IMF जैसी संस्थाओं के टक्कर में खड़ा किया जा रहा है। ठीक है, इसकी स्थापना जो हुई थी आपकी 15 जुलाई 2014 को हुई। जैसा कि आपको पता होगा ये अंतर्राष्ट्रीय वित्तीय संस्था है। इसमें आपके कौन कौन से देश शामिल हैं? ब्राजील, रूस, भारत, चीन, दक्षिण अफ्रीका। जो ब्रिक्स में सम्मिलित हैं वही हैं। आधिकारिक नाम इसका ब्रिक्स डेवलपमेंट बैंक है। यह एक बहुपक्षीय विकास Bank है। इसका मुख्यालय शंघाई में है। कहाँ है इसका मुख्यालय? शंघाई, चीन में। इसके देशों की बात करें तो इसमें ब्राजील हो ही गया, रूस, भारत, चीन, दक्षिण अफ्रीका। इसके अध्यक्ष की बात करें तो केवी कामत, ये भारतीय हैं अभी। इसके इतिहास की बात करें हम लोग, वैश्विक वित्तीय संस्थानों जैसे IMF, विश्व Bank के विकल्प के रूप में ब्रिक्स डेवलपमेंट बैंक की स्थापना की गई थी। फोर्थ ब्रिक्स सम्मेलन का निर्णय अवसंरचना सतत विकास कार्यों के लिए पर आधारित था ये सम्मेलन। ठीक है, छठवां सम्मेलन जो था फोर्टालेजा घोषणा द्वारा हुआ था। इसके मुख्य बिंदु की बात करें हम लोग, अधिकृत पूंजी इसमें 100 बिलियन डॉलर है। सब्सक्राइब्ड पूंजी 50 बिलियन डॉलर है। पहला क्षेत्रीय कार्यालय इसका जोहान्सबर्ग, दक्षिण अफ्रीका में। पहला बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स ब्राजील, पहला बोर्ड ऑफ गवर्नर्स रूस। 2016 में NDB पहला green bond Chinese interbank of bond जारी किया। 2 अप्रैल 2019 को फोर्थ वार्षिक बैठक दक्षिण अफ्रीका के केप टाउन में हुई थी। सतत विकास पर साझेदारी से संबंधित थी। ठीक है, तो ये है आपका न्यू डेवलपमेंट बैंक। आगे हम लोग बात करेंगे United Nations Economics Social Commission for Asia and Pacific. ठीक है।